आप सवना मंहल मैं जीवन नी शुब कामना रुशी चिंतन चैनल मां आप सवनो खार्दीक स्वागत्चे आवो खायत्री महामंत्र साथे साथे ओम्भुर्भुवास्वातस्वितुरवारेड्यम् भर्गोदेवस्यधीमाही धीयोयो नाहा प्रचोदयाः गायत्री मंत्रना रेयक्षनी व्याख्या पुस्तकनु नामचे ग्रह लक्ष्मीनी प्रतिष्टा लेखग पंडित स्रीरामसरमा आचार्य ग्रह लक्ष्मीनी प्रतिष्टा पत्नीनु अमेशा सन्मान करो गणा लोको पतानी जातने स्रीनी सर्खामणीमा मोटी मानीने अत्वा बेपरवायती पतानी पत्नी साथे सिष्टता नोयवार करो बीन जरुनी समझेचे पलत्तु आ मोटी घेर्ष मत्चे जे लोको पताना डामपत्य जीवनने सफड़ बनावा इचित होए तेने पत्नी प्रतिष्टे समान युक्त व्यवार और वार्तालाब करो जोगी जे पुरुस विनाकारण तेवनी साथे कठोर व्यवार करेचे पतानी आश्रित समझी ने तिरिसकार करेचे पत्नी ने बेज़त करतोरेचे ते शिलवान न थी तेनी स्त्री मन थी तेने राक्षस मानेचे एवो प्रसंग और उभो थवार न देवो के श्त्री ने महार्विट करवी पड़े पताना आचार व्यवार तता प्रेम्थी भरेला समझो थी पुरी संतुष्ट राक्ये पत्नी ने भावनावनु रक्षन तो तेना भुणों आदर तेना सील दज्या और व्यवाने पुसंचा करवी पत्नी पोताना जीवन सहचारी चे अनेने पोताना सद वेवार ने तुरुप्त राक्ये पत्नी ने पत्नी प्राण चे पुरुष्णी अध्धांग नी चे पत्नी तीवधारे कोई मित्र न थी पत्नी त्रणे फड धर्म अर्थाने कामने आफनारी चे तेमा संसार सागारने पार करवामा सवती मोटी साहिका चे तो पची क्या मोटे तमे तेनों तिरिस्कार करो चे तेनी साते मधूर वाणी मा बोलू पतिना मुख पर मधूर्श्वीत होए रदय मा साथो निस्क पट प्रेम होए वाणी मा नमरता गृदुलता सरलता अथा प्रेम होए याद राको पिस्त्री नों अहम खुब तेज होए चे तेवो स्वाभीमानी आत्मभीमानी होए चे थोड़ीक अस्षिष्टता अथवा फूर पड़ाने लेने रोधे भराईने आपने बाबतमा धुनित त्रार्णाओ बनाविले चे तेनी नानी मोटी मागणियों पिच्छाओने आउगर्णा न करो आब आपते खुब सावधाने राखो जेश्त्री एक नानी सरकी भेडती खुश्ते इने आपनों डासत्व और गुलामी शिरकारवा तैयार होई चे तेना माटे वधुच करी चुतो आथी पत्नीनों सब प्रकारे आदर करो तेना सबंदी क्यारे कोई अपमांजनक वातो मुखमाती न काटो तेमनी तेमनी आजरीमा अथवा घेराजरीमा तेनी मचात न करो श्रियो माटे योग्या शिक्षन जरूरिया पत्नीने वास्तव मा वास्त्रीक अर्थमा ग्रह लक्ष्वी बनावा माटे योग्या शिक्षन घणी जरूर चे शिक्षन प्रभावति मनुष्यना मस्तक तथा मननों विखास तायचे आने उताना करत योने अदा करवाने योग्या बनी सकेचे जीवन संगर्षमा पुरुसोनी सर्कामणी मा स्त्रियोनों काडो वधारे होचे पुरुस्त कार्य तो कमावा सुन्दी शिमीचे परत तो स्त्रियोतो समाजनों निर्माण करेचे एटला माटे स्त्रियोने वास्त्विक केरवणी आपवामा नावे तो स्वभाविके ते समाजमा असांतिनों वातावाण केलासे तेमा पुरुसोना सिक्षण करता स्त्रियोनी केडवणीनु महत्व वधारेचे नारीने जो रमणी बनावियोए तो केवड काल्पनिक सिक्षण पूर्तुचे परंतो नारीनु चरम लक्षय माता बनमानुचे नारी समाजनी निर्मात्री चे समाजमा भाई पिता फुत्र अने बहेन पत्नी अने पुत्री रहेचे यह माटे घरमा रेता आब धात यथा योग्य निर्मानुँ कार्य नारीए करवानुचे कारण के ते सर्व उमलाय थताज समाज ना सब्यो बन से आने समाज संगर्ठन मा तेमनो व्यापक भाडव से ते माटे जो तेमना मा पिता पुत्र भाइबेद मा अने पत्नी ना करतावे सबंदी भावना जाक्रत थाई जसे तो आ संसार थोड़ाज समय मा नंदन वन बनी चारे बाजु सांतिनो प्रभा वेतो करवा मा सफडता प्राप्त करी सक्षे बाल्य अवस्तामा जिन्दगी परास्तित होएचे अने आज समय तेमनी साथे कोई प्रकाली जाबदारी होती नती जियां सुंधी भोजन तेमने रमत कमस्षिवाय विजयु कोई काम तेमने नती होतु परन्तु जीवनमा बाड़ पन कायम रहतु नती योवन आवे औने घ अधी शक्तियों खिली उठे तथा नस्टपन तई जाये चे आथी जे शिक्षन औने वेवार मा वेवारी कोई करता सिखे ते जीवन संगर्शमा विजय अपावे चे ते जीवन निर्वनमा सांतिनु कारण बने चे आज कार नारीने शिक्षन आपवावे चे तेना थी भा कार्मठा कार्मस्ता कथा कर्तावय माटे कोई स्थाग न थिवतु तेनों पड़िणा ए आविव चे वढ़ेली गणेली चोकरियों साडावों औने पोलेजों माथी ते प्रकार नों एक कलामय जगत लेने बहार आवे चे जेनों निर्मान करूं तेमने शिखावा आविव नहतूं तेमने जे काई सिक्षण आपवामा आवे चे पुपभोग करवान हो चे निर्मान कर्या सिवाय पुपभोग नों स्थान क्या थी होई सके परन्तु तेमने तेनों गणान होतू नती पिर्षेली थारी उपर जव्वानी कल्पना ने कारडे जहारे तेमने पिर्ष दुखो नी मजभूर अजे दिवालो भी करिदेची अने एक सिक्षित्रियो लग्न बंदन थी दूर रेवाई चे चे लग्न ने ते पुरुष ने आधीन थवानू माने चे खरेकर तो तेवने कोई ने आधीन थईने रेवानू सिख्वामा नथी आवतु परत्तु भारतिय प्रणाली का प्रमाने लग्न कर्यास्रिवाय रेवु संभव नथी तेनी जवाबदारी थी लग्न ना फंदामा फसाई जवाने कानने जीवन पर बेचे रहेचे आनंदना जरना रुपी लग्न जीवन ने तेवु दुखती भरी देचे जे गर ने स्वर्ग बनावी ने पोटाने स्वराज्य ने साम्राज्य कर्या ये जवाद ican कर दो जे तेनी लग्ने जगत्म पाँ है ते जवाद दो ते मत्माने तुखती का चामाप्त करे थी क्त्थ द साथ चाहु उदलने जीवन ने समाप्त करelnा है थी धर्मासास्त्रौ औने मह भान बाहध०य प्रण संपोन सत्त चे के ग्रस्त जीवन और मनुष्य जीवन नू सुचारू रूक्ति संचालन थाउं ते सद गुणी पत्नियों नाच पत्नियों परज आधारितों चे आथे श्रीयो ने सुयोग्य ग्रहनी बनावानू अने आ उदेश्च्य पूर्ति माटे तेमने कुच्चित सा आधन और अधिकार आपवन आपनों परम कर्त वेचे समाज ना कल्यान नो अधार मुख्य रूक्ति कर्त वेपरण स्त्रीयो परज रहलो चे अस्तुपृ।